नमस्कार, सिल्क टीवी देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ सत्यम आईए करते हैं खबरों की सुरुवात सबसे पहले नज़ा डालते हैं आज की हेड्लाइन्स पर बम मार कर छट प्रती महिला की हत्या करने वाले सरपंच पतिक कारू यादव गिरफतार आदा दर्जन सदिक मामले में पुलिस को थी तलास मकर संक्रांती पर सरधालों ने लगाई आस्था की डुप की तिलकुट और मिठाई खिला कर एक दूसरे को दीव बधाई मानप स्रिंखला की तैयारी को लेकर डियम परनप कुमार ने अधिकारियों के साथ की बैठक जन जाग रुपता चलाने का दिया निर्देश जिले में नहीं थम रहा है रफतार का कहर दो अलग अलग जगों पर वे सड़क हाथसे में एक की मौत तीन की हालत गंभीर और भागलपूर के विशरी मंदीर में लगी भीसानाग हजारों रुपए का समान जल कर हुआ राक अब समचार विस्तार से बम मार कर छटपरती महिला की हत्या करने वाले आरोपी सरपंचपती कारू यादब को पुलिस ने दबोच लिया है मधु सुधनपूर पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर कारेवाही करते हुए नवटोलिया इलाके से च्छापे मारी कर अपराधी कारू यादब को गिरपतार कर लिया है बुद्वार को CT DSP राजवन्स सिंग ने प्रेस कॉंफरेंस कर पकड़े गए अपराधी के बारे में विस्तार से जानकारी दी DSP ने कहा कि 2 नवंबर को खरना के दिन पॉलोस की महिला पर आरोपी कारू यादब ने बम फेक दिया था जिसमें इलाज के दोरान महिला की मौत हो गई थी DSP ने कहा कि पकड़े गए अपराधी पर सहर के तीन थानों में हत्या, डकईती, आमस एक्ट और हिंसा फैलाने के पांच संगीन मामले दर्ज हैं वहीं DSP ने बताया कि कारू यादब की गिरफतारी पुलिस के लिए चुनवती बनी हुई थी मंगलवार को मदू सुदनपूर थाना ध्यक्ष मितले स्कुमार को अपराधी कारू यादब के नब्टोलिया गाउं में छिपे होने की सूचना मिली जिसके बाद छापे मारी कर आरोपी को गिरफतार कर लिया गया यादब शाकिम करेला भेरिया थाना मुदसुदनपूर जिला भागलपूर ये अपने ही बगल की महिला वो बम मार के हत्या करने के मामले में नामज़ाद अभ्यूग थे मकर संक्रांती को लेकर बुदवार को गंगा घाटों पर सरधालों की भीड उमल पड़ी भागलपूर के बरारी सीड़ी घाट, पुल घाट, बुढानात घाट समयत कई घाटों पर लोगों ने आस्था की डुबकी लगाई और गंगा अस्थान किया इसके बाद सरधालों ने परंपरा अनुसार गरिवों के बीच गंगा घाट और मंदिरों में जाकर तिल, गूल और वस्त्रदान किया मकर संक्रांती पर भागलपूर के गंगा घाटों पर आसपास के जिले सहित काफी संख्या में जारखंट से भी सरधालों पहुँचे थे वहीं बुढानात मंदिर, सिव सक्ती मंदिर, संकट मोचन मंदिर, मा वैस्नो देवी मंदिर समेथ, सभी पूजा स्थानों पर सरधालों ने पूजा अर्चना की और एक दूसरे को मकर संक्रांती की बधाई दी इधर परव को लेकर भागलपूर के लोगों में काफी उत्साह देखा गया और सभी समुदाई के लोगों ने मिलजूल कर मकर संक्रांती का परव उत्साह पुरुवक माहौल में मनाया वहीं भागलपूर के संडिस कंपॉंड में योग हेल्थ कलब द्वारा आयोजित कारेक्रम में महिला एवं पुरूस ने जमकर मस्ती की और एक दूसरे को मकर संक्रांती की सुबकामनाये दी जब प्रकास उध्यान में लोगों ने खिचडी, तिलकूट, तिलवा, दही, केक, मिठाई और सबजी के स्वाद का भरपूर आनंद लिया साथ ही कडाके की ठंड को अलविदा कहा आईए हम आपको दिखाते हैं मकर संक्रांती पर सिल्व टीवी समवाद दाता सेयदिना मुद्दिन की खास बात चेत मकर संक्रांती को लेकर देश भर में काफी उत्सा देखा जा रहा है लोग उमंग के साथ इस्तहवार को मना रहे हैं भागलपूर में हमारे साथ कुछ लोग है आए हम उनसे जानेंगे कि वो किस तरह हमकर संक्रांती को सिल्वरेट कर रहे हैं आप किस तरह कर रहे हैं एक्चूली कि छुछ को हैं पाहर में ढ़नाती मेरा किसे ज aceous kogh भोली है सबस्केट हम अर पिरूबर करें । इस परव बहुंत बहुत इसाथे आप और में जानेगे कि बताये क्या बहुत्ता है अप पताय इसका है आप बताये कैसे राहे है着 काफी इंजुआय कर रहे हैं इंजुआय के साथ मारे आप बताइए क्या संदेश देंगे इस पर उपर योग हेल्द कलब की सारी महिला एक साथ हम लग जमा हुए हैं और हैपी न्यू येर के साथ मकर संकरांती भी मना रहे हैं और हम लोगों को बहुत मज़ा आ रहा हैं काफी मज़ा आ रहा है मकर संकरांती का तेवार मना रहे हैं आप बताइए सर क्या संदेश हो का अवसर पर सिर्फ इतना है कि समाज में हमेशा भाई चारा प्रेम परसपर बना रहे हैं सब लोग एक दूसरे के साथ मिलके तेवार का अनंद लें जो हमारी हिंदू संस्कृती ह और मकर संकरांती के आवसर पर हमें एक जुट्ता दिखाने का मौका मिला है हम सभी लोग समाज के में वर्गों से आते हैं लेकिन योग होल्थ में सब हम साथ हैं इसलिए हम साथ ही इंज्वाइ कर रहे हैं, मगर संक्रांती का पर्व दही चुड़ा और तिलवा तिलकुट जो भी है, हम सब्जी, खिचडी, सब का आमने लिया और सब हमारे बहनों ने बनाया, सबसे अच्छी बात यह है कि यहां की महिलाएं हैं, जो अपने घर से सारा कु अच्छी बनाया जाता है तो आप देख रहे कि Tasतरीके से महिला आएं का आनुद ले रही हैं, ऑर और भी कुछ महिला हैं हमारे साथ, हम से बात करेंगे बताये कैया लग रहा है आपको आज दो बहुत ही अच्छा लग रहा है, मैं एक मेने से बीमार थी आज तो लग देख इसको मकर संक्रांती इसलिए कहा गया है कि सुरी का प्रवेश जो है दनू से मकर रासी में प्रवेश होता है इसलिए इसको मकर संक्रांती कहा जाता है और इस दिन तील फूर खिचडी का विशेश महतु है क्योंकि हर वर के जाती के लिए कोई दही चुडा खाते हैं एक दू चीनी मिना करके उसके पहाने की परंप्रा है इसलिए हैं पर्म पर शाय करते हैं और हमारे गुरुजी इसे लेकर और तीन-बायें। हम लोग सारा कुछ द्रना वरा सलीप्रेशन कर रहे हैं कि यह मकर संक्रांती नहीं, खपड़ा अस्मान फर्थ संक्रांती हैं। अप देखें किस करिगे से लोगों में विज़ा हैं और भी महीलाएं हमारे साथ। पताये, मंकर संक्रांती पर आप आप पन सल presenting गाह यह झालों टाणान करना नहीं है तंभी न के शान लेड़र किस्टीम हम लोग कंगा आशलान करती है और उसरे वर्स को पहला स्क्राइब संस्कृत है प्रहुत श्परक्रा है आप देख रहे हैं किस तरीके से लोगों में भागलपूर के लोगों में मकर संक्रांती को लेकर के काफी उत्सा है और लोग मिल जूल कर आपस में भाई चारा के साथ मकर संक्रांती का तहवार मना रहे हैं अपने सहयोगी कैमरा परसन सुमीद के साथ से ये दिनामुद्दिन सिल्क टिवी भागल पूँगा जल जीवन हरियाली अभियान के तहट 19 जनवरी को बनने वाले मानप स्रिंखला की तैयारी को लेकर बुद्दवार को नवगची अनुमंडल कारियाले सवागार में बैठक आयोजित की गई बैठक की अधिक्षिता जिलादिकारी परनब कुमार ने की इस दोरान जिलादिकारी ने अनुमंडल के सभी बीडियो, सीयो, सेक्टर पदादिकारी और कर्मियों से मानप स्रिंखला को लेकर किये गए तैयारियों की जानकारी ली डियम ने कहा कि मानप स्रिंखला को सफल बनाने के लिए जन जागरुकता बेहद आवस्चक है उन्होंने सभी अधिकारियों को जागरुकता वियान में तेजी लाने का निर्देश दिया साथ ही डियम ने मानप स्रिंखला बनने वाले रूटों पर पानी की वेवस्था करने स्वास्त कर्मियों की तैनाती करने एवं परियाप्त संख्या में पुलिस बल की नियुक्ति करने का निर्देश संबंदित विभाग के अधिकारियों को दिया बेटक में HDO मुकेश कुमार, HDPO परवेंद्र भारती, DCLR परमोट सासहित कई कर्मी मवजूद थे इन दिनों जिले में रफ्तार का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है बुदवार को पुलिस दिला नवगचिया नच 31 पर दो बाइकों के बीच सीधी टकर हो गई जिसमें एक व्यक्ति की मौत घटना स्थल पर ही हो गई जबकि दो व्यक्ति गंभीर रूप से घायर हो गया जिसे अस्थानिया लोगों इमंप नवगचिया पुलीस की मदद से इलाज के लिए नवगचिया अनुमंडल अस्पताल में भरती कराया गया जानकारी के अनुमसार नवगचिया थाना छेतर के एनाचिकतिस हीरो सोरूम के समीब तेज रफतार दो बाइक सवार ने अपना संतुलन खो दिया और एक दूसरे को सामने से जोरदार टक कर मार दिया घटना के बाद मौके पर रागीरों की भीर जूट गई जिसके बाद घटना की सूचना पुलीस को दी गई वहीं अमरपूर बाका मुख्य मार्ग विसंबर चक गाउं के समीब तेज रफतार ट्रक ने बाइक सवार को रोंद डाला घटना में युवक गंभीर रूप से घायल हो गया जिसे अस्थानिया लोगों की मदद से रेफरर अस्पताल में भरती कराया गया जहां डॉक्टरों ने युवक की गंभीर हालत को देखते हुए बहतर इलाज के लिए मायगंज अस्पताल में रेफर कर दिया घटना के बाद अस्थानिया लोग उगर हो गये और अमरपूर मा का मुख्य मार्ग को जाम कर दिया इस दोरान ग्रामिनों ने पुलिस पर सासन के खिलाप जम कर नारेवाजी की अस्थानिया लोगों ने नो एंट्री के दोरान पुलिस पर पैसा लेकर बड़ी गाडियों को पास कराने का आरोप लगाया वहीं जाम के कारण सलक के दोनों और वहानों की लंबी कतार लग गई गटना की सूचना मिलते ही सियो सुनिल कुमार साह एवन परभारी थाना ध्यक्ष मनोच कुमार काफी संख्या में पुलिस बल के साथ मौके पर पहुँचे और आक्रोसित लोगों को समझा बुजा कर सांथ कराया वही थाना ध्यक्ष ने दोसी पुलिस कर्मियों के खिलाफ कारवाही करने का स्वासन दिया है भागलपूर घंटा घर चौकिस्तित विसरी काली मंदीर में बुद्धवार को अचानक आग लग गई आग लगने से मंदीर परिसर में रखा सारा समान जलकर राख हो गया मंदीर के दूसरे तल पर आग उस वक्त लगी जब मंदीर का पुजारी नागेस्वर पंडित दही चूड़ा खा कर अराम कर रहा था परत्यक्ष तरसियों ने बताया कि दोपहर में अचानक विसरी मंदीर के दूसरे तल से काफी धुआ निकलने लगा इसके बाद रहागीरों ने जब मंदीर में प्रवेस का आग बुजाना चाहा तो मंदीर के मुख्य द्वार में ताला लगा हुआ था वही कुछ युवगों ने मंदीर के उत्तरी भाग से दिवाल फांद कर पंडित नागे स्वर को जगाया और पानी डाल कर बड़ी मसकत के बाद आग को बुजाया मंदीर के पुजारी ने कहा कि भोजन कर वह नींद में सो गया था साथी ठंड से बचने के लिए बगल में पुआल जलाया था काफी सोर सुनने के बाद जब आग खुली तो मंदीर में धुआ और आग की लप्टें तेज हो गई थी वहीं आसपास के लोगों ने काफी मसकत के बाद आग परकावू पाया हलांकि आग लगने से कुर्सी समयत कई परकार की वस्तू जलकर नश्ट हो गई है मंदीर में आग कैसे लगी यह अब तक संधे के घेरे में है वक्त हो चला है छोटे से ब्रेक का मिलते हैं ब्रेक के बाद जी हाँ अब आपके सर भागलपूर में विश्वस्तरिय पढ़ाई की सुईदा पहली बार जीडी गोईंक का पब्लिक स्कोल सी बीएसी कॉरिकोलम नरसरी से सिवन्त तक की पढ़ाई सेंट्रलाइस्ट एर कंडिशन कैंपस एसी बस विच जीपियस औन सीसी टीवी चाहे आवासिय हो या डे स्कॉलर बच्चों के सरवांगिन विकास के लिए पढ़ाई के साथ साथ योग, खेल, कला और ये लाइबरेरी भी हमारा पता है जिड़ी गोईंका पब्लिक स्कॉल जीचो बिसनपूर भागलपूर कॉंटेक्ट नमबर 7672-80010 अन्मिशन इस गोईंग आन कैंसर से डरे नहीं, कैंसर से संघर्ष करें और साहस रखें सही समय और सही जगा पर इलाज करवाने से आप इस संघर्ष में हमेशा आगे रहेंगे और इस संघर्ष में आपके साथ है भारत विख्यात होस्पीटल समू नारायना हेल्थ ज्यादा जानकारी के लिए कॉल करें 9199446571 यादरे 9199446571 नारायना हेल्थ ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है बढ़ते हैं अगली खवर की ओर राच्किया मंदार महतसफ सह बौसी मेला के दूसरे दिन कई सांस्कृतिक कारिक्रमों का आयोजन किया गया कारिक्रम की सुरवाद गनेस वंधना से हुई इस दोरान इसकूली बच्चों के द्वारा गीत और नृत की सांदार प्रस्तुति दी गई जिसके बाद कई कारिक्रम आयोजित किये गए वहीं बौसी मदू सुधन मंदिर से भगवान मदू सुधन की भव्य सोभायात्रा निकाली गई जो मंदिर का भ्रमन करते हुए पापहरनी शरोवर पहुंची सोभायात्रा में हज्जारों की संख्या में लोगों की भीड जूटी रही वहीं बाका पुलिस परसासन की ओर से भीड को देखते हुए सुरक्षा के व्यापक इंतजाम किये गए हैं पास दिवसिया मेला में क्रिसी विभाग, परिवहन विभाग, जिला लोग सिकायत, पीचीडी विभाग, जन्संपर्क विभाग सहित, कई विभागों के स्टॉल लगाए गए हैं सलक सुरक्षा सपता को लेकर बुद्धवार को भागलपूर रेड क्रॉस सोसाइटी की ओर से पेंटिंग एवं स्लोगन परतियोगिता का आयोजन किया गया इस दोरान राजकिया मुक वधिर आवासिय मद्विद्याले के एक दरजन से अधीक बच्चों ने सलक सुरक्षा पर पेंटिंग बनाई, छात्रों ने सलक सुरक्षा पर एक से बढ़कर एक पेंटिंग बनाई, साथी सलक पर चलते समय क्या साबधानी बरती जाए, इसको लेकर स्लोगन भी लिखा, वहीं रेड क्रोस के आपदा प्रभारी मनोच कुमार पांडे ने कहा कि परतियोगिता में चैनित छात्रों को नगद रासी और परमान पत्र दिया जाएगा, मौके पर डॉक्टर वकील परसाथ सिंग, स्वर्न कला कुमारी, हीरा लाल, संतोस कु परत्राम दूतिय और तीतिय पुष्कार 17 तरिकों सरक्षा सफ्ता के दोरान दी जाएगी और नगद कैस के साथ-साथ, इनको एक प्रोसान रासी के साथ-साथ एक सर्टिपिकेट भी दी जाएगी वहीं सलक सुरक्षा सफ्ता को लेकर छात्राओं ने DRDA परिसर से जागरुकता रैली निकाली, सिक्षा विवाक की ओर से निकाली गई रैली में छात्राओं ने सहर के बिभीन चौक चौराओं का भ्रमन करते हुए, आम लोगों से यातायात नियमों का पालन करने, बाइक च सत्यांद्रवर्मा समयत कई अधिकारी मवजूद थे प्रेणा ले सकता है, चार महीने पहले बिश्व भ्रमन करने निकली, इस्पेन की मार्टिन साउष्टी बुद्वार को भागलपूर पहुची, म्यानमार्थ थाइलेंड, सिंगापूर, साउथ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका, वह अन्य कई देसों का भ्रमन कर चुकी मार् पिछले दो महीने से भारत भरमन पर है, इस उम्र में बिश्व भ्रमन का यह संकल्प लेना किसी कठोर प्रन से कम नहीं है, आज के यूँ आं मार्टिन साउष्टी की हिम्मत और जज़बात से प्रेणा ले सकते हैं I'm from Spain and I'm traveling around the world. Now I stayed in India for two months. I go to Myanmar now, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, New Zealand, Chile and all South America and North America. I'm finished going to my home in Madrid, Spain. Yes, I travel by motorbike. Yes, alone. I stay my trip four months ago. भागलपूर आयकर कारियाले में बुदबार को प्रिंस्पल कमिस्नर डियस बेनुपानी के नेत्रित में बैठक आयोजित की गई. बैठक में लाश्ट क्वार्टर के टेक्स 15 मार्ट से पुरू जमा करने के लिए चेंबर के सदस्य C.A. वम वकीलों ने चर्चा की. इस दोरान संयुक्त आयकर आयुक्त आरपी राम ने कहा कि 21 जनवरी को होने वाली बैठक में डॉक्टर स्वर्ण वैपारी मारवल वैवसाई बिभाभवन के वैवसाईयों को अपने इंकम की सही आंकलन कर टेक्स जमा करने के लिए जागरूग किया जाएगा. साथी टेक्स का दाइरा बढ़ाए जादा से जादा टेक्स जमा करने के लिए भी प्रेरित किया जाएगा. भागलपूर जगदिस्पूर परखंड स्थित लोकनात उच्च विद्याले परिसर मैदान में बुद्वार को मानप स्रिंखला को लेकर सहायक जिलादिकारी आसुतोस दिवेदी के नेत्रित में सामुहिक भोज सह पतंगवाजी का योजन किया गया. इस दोरान मानप स्रिंखला को लेकर मौक ड्रिल किया गया. पतंगवाजी में सहायक जिलादिकारी समेत मौजूत लोगों ने पतंगवाजी का जमकर आनंद उठाया. इस अबसर पर थाना ध्यक संजे सत्यार्थी, प्रमुख रहमत उद्दीन, विडियो चंद्र भुशन कुपता, मुखिया संदध्यक्ष मुकेस मंडल, राजीप साह, आसुतोस चंद्र मिस्रा, संकर पासवान, बिर्वल मंडल, उत्तम सर्मा समेत, काफी संख्या में अस्थानिया लोग मौजूद थे. कडाके की ठंड को देखते वे, भागलपूर में कई समाजिक संगटन और NGO की ओर से, गरीबों के बीच कम्मल वित्रन किया जा रहा है. बुद्वार को मकर संकरांती के अफसर पर नागरी क्विकास समीती की ओर से, राधा कृष्ण मंदिर परिसर में, असहाय लोगों के बीच, महा परसाद और कम्मल बाटा गया. कोतवाली चौक के अनंत नाम लेन में, CTDSP राजवन्स सिंग, संस्था के सत्यम नरायन साह समेत, कई लोगों ने निर्धन परिवार के सदस्यों के बीच कम्मल का वित्रन किया, ससी जैसवायल परिवार की ओर से आयोजीत रहात सिविर में, समाज के वंचित लोगों को मकर स सक्रांती पर खिचली का भी भोज कराया गया, वहीं CTDSP राजवन्स सिंग ने समीती के कारियों की जमकर परसंसा की, मौके पर कोतवाली इंस्पेक्टर अमर विश्वास समेत, नागरी कविकास समीती के कई सदस्य मौजूद थे, भागलपूर सनोखर थाना छेत्र बिहार जारखंड की सिमा इस्थित सालू पाड़ा मोल के समीत बुद्वार को पुलीस ने सगन वहान तलासी अव्यान चलाया, इस दोरान जारखंड की ओर से आने वाले वहानों की जाच की गई, दरोगा उमासंकर सिंग ने बताया कि सराब तसकरों एवं सरावियों की जाच के ल वृद्वा एवं दिब्यांग लोगों के बीच मुखिया यमना देवी ने एक सो से अधिक कंबल का वितरन किया, मुखिया ने बताया कि सितलहर में ठंड से बचने के लिए बेसहारा वृद्वा दिब्यांग एवं जरुरतमंद लोगों का चैन किया गया था, जिसके मुखमद अब्दुल्ला सहित कई ग्रामिन मौजूद थे और अंत में चलते चलते एक नज़ा डालते हैं आज की हेडलाइन्स पर बम मार कर छट प्रती महिला की हत्या करने वाले सरपंच पतिक कारोयादव गिरफतार, आदा दर्जन सदिक मामले में पुलिस को थी तलास मकर संक्रांती पर सरधालों ने लगाई आस्था की डुपकी तिलकुट और मिठाई खिला कर एक दूसरे को दीब बधाई मानप स्रिंखला की तैयारी को लेकर डियम परनप कुमार ने अधिकारियों के साथ की बैठक जन जाग रुपता चलाने का दिया निर्देश जिले में नहीं थम रहा है रफतार का कहर दो अलग अलग जगों पर वे सड़क हाथसे में एक की मौत तीन की हालत गंभीर और भागलपुर के विशरी मंदिर में लगी भीसानाग हजारों रुपए का समान जल कर हुआ राक फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही नमस्कार